गुद मोर्निंग बच्चो गुद मोर्निंग से आज हम करेंगे एव मात्रिक सब्द यानिके बिना मात्रा वाले दो वर्ण वाले सब्द ठीक है हमने पिछली वीडियो में वर्णों की पहचान कर ली थी आज हम उन्हीं दो दो वर्णों को लेंगे और उनको जोड कर यानिके उनको मिलाकर एक सब्द बनाएंगे वो सब्द आपने पढ़ना है ठीक है तो सबसे पहला क्या लिखा है पढ़ो आप मग मग क्या बन गया मग आगे क्या है नल न और ल मिलने से बन गया नल आगे क्या है धन धो और न मिलने से क्या बन गया धन आगे क्या है रस रस ठीक है अगे है नग नग आगे क्या है दल अगे क्या है कल दज्यान से पड़ो गटा क्या लिखा है कन आगे कस कस वेरी गूड अब हम अगर इनको ऐसे पढ़ेंगे तो यह हमारे राइमिंग वर्ट यानिके तुकान सब्दों की तरह हो जाएंगे जैसे पहला लिखा है मग नग पग खग लिखाया ना अब आप इस लाइन को पड़ेंगे उपर से नीचे तक क्या लिखाया है आगे पड़ो धन कन मन तन वेरी गूड रस रस कस कस डस डस नस वेरी गूड वेरी गूड बच्चे अपको तो पढ़ना आता है तो कल हम करेंगे इसके तीन वर्ण वाले सब्ड ठीक है आज की लिए हम इतना ही करेंगे दो वर्ण वाले सब्ड इसने ये सब्द आपने कोपी में लिखने है ठीक है एक बार हम इसको रिवीजन कर देते हैं साथ की साथ पढ़ते हैं आप मेरे पीछे-पीछे बोलेंगे इसको सभी बच्चे ठीक है तो ये सोला सब्द है आपने इनको कोपी में लिखना है की